तो दोस्तों, एक तरफ जहां पे Ukraine और Russia के लड़ाई के अंदर हाल ही में ही Russia की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी करते हुए दावा किया गया कि Russia ने करीबन तीन हज़ार चार सौ इक्यानवे यूक्रेनियन मिलिट्री इंस्टॉलेशनों को तबाह किया, तो वहीं पे इसके काउंटर जवाब में Ukraine के द्वारा भी दावा किया गया कि Ukraine ने भी Russia के कई सारे हथियारों को तबाह किया। पर दोस्तों, इनमें सबसे महत्वपूर्ण दावा तो दस तारीख के दिन Ukraine की तरफ से एक स्टेटमेंट देके किया गया, जहां पे Ukraine का कहना था कि यूक्रेनियन फोर्स ने रशियन मिलिट्री के एक pantsir missile system को Capture कर लिया, जबकि इसके अलावा एक सुखोई सत्ताईस jet को भी मार गिराया। जबकि Russia का भी ये क्लेम है कि Russia ने Ukraine के एक MiG-29 और तीन Bayraktar T V two unmanned aerial vehicle को उस दिन मार गिराया था। दोस्तों, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के तहत दोनों देशों के द्वारा ही एक दूसरे के खिलाफ अलग अलग तरीके के बयान आ रहा है और एक दूसरे के नुकसानों के ब्यौरा दिया जा रहा है। एक तरफ जहां पे मीडिया के द्वारा दोनों देशों के ही इन दावों को हाईलाइट किया जा रहा है, तो वहीं पे एक्सपर्टों का कहना है कि ये एक तरीके से इंफॉर्मेशन वॉरफेयर का हिस्सा है, जहां पे एक ओपोनेंट दूसरे ओपोनेंट के नुकसान का ब्यौरा देते हुए ऐसे बातों का भी जिक्र करता है जहां पे दुश्मन के मोटिवेशन को तबाह किया जा सके। दोस्तों, ऐसे ही एक इंफॉर्मेशन Ukraine के तरफ से दस तारीख के दिन देते हुए बताया गया कि यूक्रेनियन फोर्सेस ने एक Russian Iskander-M missile system और सुखोई सत्ताईस फाइटर jet को मार गिराया, जबकि इसके काउंटर जवाब में Russia का कहना था कि Russia ने कई सारे यूक्रेनियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों को मार गिराया है। असल में Ukraine के तरफ से सबसे पहले यह स्टेटमेंट आया और Ukraine का कहना था कि Chernihiv शहर के उत्तरी सेक्टर में Ukraine ने Russia के Su-25 फाइटर को मारा है। Ukrainian military के तरफ से Twitter के ऊपर पोस्ट करते हुए बताया गया कि यूक्रेनियन आर्म्ड फोर्सेस के स्पेशल ऑपरेशन फोर्स के द्वारा अपने हिस्से में और एक special trophy को लाया गया, जो कि Russia के self propelled anti aircraft missile and cannon complex है, जिसे pantsir S1 कहा जाता है। दूसरी तरफ रशियन मिलिट्री के स्पोक्स पर्सन Igor Konashenkov के तरफ से काउंटर जवाब में यह दावा किया गया कि रशियन मिलिट्री ने Ukraine के एक MiG-29 और तीन Bayraktar T V two unmanned aerial vehicle के साथ साथ एक Tochka-U tactical missile को तबाह किया है, जबकि उनका यह भी कहना था कि ऑपरेशन और टैक्टिकल एविएशन के द्वारा करीबन अड़सठ ऑब्जेक्ट्स को हिट किया गया, जिनमें दो control system objects के साथ साथ बारह लॉजिस्टिक ऑब्जेक्ट और तीन Osa anti aircraft missile system हैं। Igor Konashenkov का यह भी कहना था कि Russia ने करीबन और पांच सेटलमेंटों के ऊपर अपना कंट्रोल हासिल किया है, जिनमें Stepnoy, क्रापेनमित्स्कोए, माली केमांचिक, नोवोपेट्रिकोवका और येलेंस्कोए शामिल है। जबकि उनका यह भी कहना था कि मैरिनोवका, लाजेरोवका और लेस्नोय के ऊपर कब्जा असल में दोनेत्स्क पीपल रिपब्लिक के ट्रूप के द्वारा किया गया। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।